नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर और आपके साथ मैं हूं प्रीति सिंह। बढ़ते हैं Jharkhand की खबरों की ओर। लोहरदगा जिले के सदर अस्पताल परिसर में 4 फरवरी एक साथ बहुत सारे एक्सपायरी दवाएं पाई गई थी, जिसकी खबर INN24 ने प्रमुखता से दिखाई थी। वहीं खबर चलने के बाद खबर का असर हुआ और उपायुक्त ने दिए लोहरदगा सिविल सर्जन को जांच के आदेश। वहीं आदेश जारी होने के बाद सिविल सर्जन ने सदर अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर शंभूनाथ चौधरी को इस पर बारीकी से जांच कर रिपोर्ट सौंपने को कहा। सदर अस्पताल परिसर में बीते दिन बड़ी मात्रा में एक साथ एक्सपायर दवाएं मिली थी, जिनमें अधिकांश बच्चों की दवाइयां पाई गई थी और साथ ही सदर अस्पताल ने कोरोना काल में बेशकीमती दवाओं में से एक रेमडेसिविर भी थी। मीडिया में खबर चलने के बाद जिला प्रशासन हरकत में आई और स्वास्थ्य विभाग को जांच कर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया। वहीं डॉक्टर शंभूनाथ चौधरी ने इसकी बारीकी से जांच कर सारा रिपोर्ट खुद तैयार कर रहे हैं। वहीं उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि जो भी दवाएं मिली हैं सभी सदर अस्पताल की है। कोरोना काल में दवाओं का स्टॉक मंगाया गया था, जिसके कारण दूसरी बीमारी के मरीज कम आए और हमें कोरोना काल में तैयारी करके रहने की जरूरत थी। हालांकि जिला प्रशासन के स्तर से जांच चल रही है।
तो सदर अस्पताल के कैंपस में वो जो भवन है जहाँ पर की दवाई मिली है, उसको एक्चुअली वो वेस्ट डिस्पोजल के लिए जो जो वेस्ट डिस्पोजल के लिए एक कॉर्नर है, जहाँ पर कि आप देखेंगे कि वो चारों रंग का वो रूम बना हुआ है। उसके अलावा जो बाहर का स्पेस है, वो बाहर का स्पेस में एक्चुअली नहीं रखा जाना चाहिए था, लेकिन कुछ रिपेयर का काम शायद कर रहा था उसका अंदर में, इसके चलते वो बाहर रखा हुआ था, लेकिन कुछ दवाएँ रखी थी। जैसा पहले बताया गया था कि दवाई सदर अस्पताल की या हमारे सरकारी अस्पताल की नहीं है, वो सभी दवाएँ सरकारी अस्पताल की ही हैं और हम लोगों ने अभी जांच शुरू किया है। जो एक्सपायरी मेडिसिन होता है वो एक सतत प्रक्रिया है। एक्चुअली कभी भी दवा जब खरीदी जाती है तो दवा का यूटिलाइजेशन होता है और कुछ ऐसी दवाएं हैं जो बच जाती हैं। वो हर बार होता है कि कुछ दवाएं बचती हैं, काहे कि एकदम एक्यूरेट आकलन करना बहुत मुश्किल है। और आप भी मानेंगे कि कोविड के समय में कोविड का मरीज़ बढ़ा, लेकिन बहुत सारे जो अन्य बीमारियां थीं उसके मरीज़ के भय और भी भयवश भी अस्पताल में नहीं आ रहे थे। तो कुछ दवाएं थी, बहुत ज़्यादा दवाई नहीं है, आ, लेकिन हम लोग अभी शुरुआत के दौर में, हम अभी जांच भी शुरुआत के दौर में है। जब हम लोग उसका सही आकलन कर लेंगे तो हम आपको उसके बारे में बताएंगे।